राम राम दोस्तों। दोस्तों एनालिसिस का कितना ज़्यादा बेनिफिट होता है वो आज आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, क्योंकि मैंने आपको क्या कहा था, मैंने आपको ये समझाने की कोशिश की थी कि जब तक 49,000 से नीचे प्राइस सस्टेन नहीं करता, नेगेटिव साइड पोजीशन बनाने की गलती से भी मत सोचना। हाँ, स्कैल्पिंग करना चाहते हो तो स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटीज आपको मिल सकती है, लेकिन अगर आप कुछ एग्रेसिवली प्लान करने की सोच रहे हो वो 49,000 के ब्रेकडाउन के बाद ही आपको प्लान करना चाहिए, उससे पहले आपको प्लान नहीं करना चाहिए, नहीं तो आप ट्रैप हो सकते हैं। यहां पे आप देखेंगे मार्केट ने 49,000 का ब्रेकडाउन दिया ही नहीं। दूसरी चीज और नोट करो भाई, वनडे के टाइम फ्रेम पे मैंने आपको एक पैटर्न दिखाया था कि आपके लिए शूटिंग स्टार पैटर्न का फॉर्मेशन हो सकता है। यहां पे भी पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ था, लेकिन क्या डिस्कशन किया गया था, जो ये वाली कैंडल है अगर इससे नीचे प्राइस जाता है, यानी कि 49,000 से अगर नीचे प्राइस जा, जाता है तो आप मान के चल सकते हैं कि शूटिंग स्टार का फॉर्मेशन हो रहा है, नहीं तो आप इसे as a shooting star consider नहीं करेंगे। यहाँ पे देखो कितना बेहतरीन फॉर्मेशन हुआ था और मार्केट ने आपको काफी बेहतरीन मोमेंटम यहां से कैप्चर करने के लिए दिया था। एक और डिस्कशन किया गया था, जल्दी से हम रिवाइज कर लेते हैं, फिर हम नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए किस तरीके से हमें प्रिपेयर रहना चाहिए उसका डिस्कशन करेंगे। लेकिन दोस्त आप वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं और ना ही कमेंट करके जो मैं आपसे सवाल पूछता हूं ना ही उनके जवाब दे रहे हैं। भाई जो मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं वो आपके बेनिफिट के लिए ही पूछ रहा हूं, क्योंकि जब आप लिखते हैं, कॉपी पे लिखो चाहे आप कमेंट में लिखो, तो आपके माइंड में जाते हैं, जिससे आपका रिवीजन भी हो जाता है और आपकी ज्ञानेंद्रियां भी काम करती हैं। और लाइक, वीडियो को लाइक भी कर दे करो, इससे हमें यह भी पता लगता रहता है कि आपको कंटेंट पसंद आ रहा है, हमारी जो इतनी मेहनत है वो आपको पसंद आ रही है और हमारी मेहनत रंग भी ला रही है। तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इतना अच्छा कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है, तो लाइक में बिल्कुल भी कंजूसी मत करो और कमेंट में भी कंजूसी मत करो। आइए वापस यहीं पे आ जाइए। यहाँ पे हम डिस्कशन कर रहे थे, कल हमने डिस्कशन किया था कि 49,080 काफी इंपॉर्टेंट आपके लिए एक सपोर्ट हो सकता है, लेकिन इसके साथ साथ डिस्कशन ये किया गया था अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है तब भी नेगेटिव साइड कुछ एग्रेसिवली प्लान नहीं करना है, वो 49,000 के ब्रेकडाउन के बाद ही आपको नेगेटिव साइड एग्रेसिवली कुछ प्लान करके चलना है। उसके बाद आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज क्या हो सकती थी, 48,492, ये कहाँ के पास है, 48,500 के पास है। इसका भी हम काफी दिनों से एज ए प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग डिस्कशन करते हुए आ रहे थे, यानी कि एक प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग ये दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल आपके लिए थे। हम फिबोनाची भी ड्रॉ करेंगे, अगर रिट्रेसमेंट की पॉसिबिलिटी बनती है तो आपके लिए सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज कहां कहां हो सकती है उनका भी हम डिस्कशन करेंगे। और लास्ट टाइम भी हमने डिस्कस किया था लेकिन पहले उन पॉइंटों पे नजर रखनी सबसे ज्यादा जरूरी है, लॉजिक को समझना सबसे ज्यादा जरूरी है, जिससे कि आप मार्केट में पोजीशंस बना सके। आइए मैं आपको पहले फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे लेके आता हूं और यहां पे डिस्कशन करने की कोशिश करते हैं। भाई मार्केट में क्या सिचुएशन नजर आ रही है? अगर आप देखेंगे ये एरिया आपके लिए क्या बना, ये एक रेजिस्टेंस जोन है और यहीं पे आपका प्रीवियस डे हाई भी है। इस जोन पे मार्केट बार बार सपोर्ट ले रहा था, अगर आप नोटिस करेंगे प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग, और मार्केट ने यहाँ पे प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर प्राइस चलना शुरू कर दिया और यहाँ पे जाके मार्केट ने क्या किया, रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया। अब देखो, कोई भी सेटअप आपको पता हो या कोई भी स्ट्रेटेजी आपको पता हो, सिर्फ पता होने से काम नहीं चलता है। कहां पे आपको उसको अवॉइड करना है, कहां पे अप्लाई करना है। देखो कई बार सिचुएशन क्या होती है, मान के चलो यहां पे ब्रेकआउट मिला आपको, कोई सेटअप बना, आपका टारगेट यहां कहीं है, ठीक है। तो दो तरह के इंसान होते हैं। पहले तरह के वो इंसान होते हैं जो इस टारगेट के लिए बैठे रहते हैं, ठीक है। दूसरे तरह के इंसान होते हैं जो अपने एक्सपीरियंस से मार्केट को सीखते रहते हैं और चीजों को मॉडिफाई करते रहते हैं। अब इन्हें यह दिखाई दे रहा है कि यहां पे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो सकता है, तो वो इस रेजिस्टेंस पे मार्केट का बिहेवियर देखने लगते हैं। अगर इस रेजिस्टेंस पे मार्केट का रिजेक्शन दिखाई दे रहा है या साइडवेज दिखाई दे रहा है, दोनों ही केस में क्या है, प्रीमियम घटने की पॉसिबिलिटीज है। तो इसलिए वो टारगेट का वेट नहीं करेंगे, वो जो भी हाथ लग रहा है वो यहीं से लेके निकल लेंगे। यह है दूसरे तरह के, और आपको भी दूसरे ही तरह का इंसान बनना है, ठीक है। काफी लोग ये बने रहते हैं कि भाई चलो टारगेट अचीव हो गया। अब यहां पे एक तरह की सोच और आती है कि अगर हमारे हाथ से बड़ा मोमेंटम निकल गया, मार्केट इसका भी ब्रेकआउट दे देता या फिर इसका भी ब्रेकआउट दे देता, रिट्रेसमेंट देके या साइडवेज मोमेंटम करके मार्केट ने ब्रेकआउट देके अगर वापस चला गया, इस तरह के थॉट माइंड में आने लग जाते हैं। तो इस तरह का हल एक ही होता है, अगर साइडवेज कर रहा है, इसलिए तो मैंने आपको चार पैटर्न्स बताए हुए हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न और पैरेलल पैटर्न। कोई साइडवेज जाएगा तो हायर प्रोबेबिलिटी में मैंने देखा है कि इन चारों पैटर्न में से कोई सा ना कोई सा पैटर्न दिखने की पॉसिबिलिटीज होती है ज्यादातर केस में। तो आप इनके ब्रेकआउट का इंतजार करो, फिर ब्रेकआउट मिल रहा है तो फिर से आपको एक एंट्री पॉइंट मिल रहा है और प्रीमियम साइडवेज होने के कारण फिर से आपको सस्ता मिल जाएगा या उतना महंगा नहीं मिलेगा। तो आपको एंट्री के लिए भी तैयार रहना चाहिए। चीजों को समझो कहां पे अवॉइड करना है। जरूरी ये नहीं है कि मार्केट साइडवेज होकर ब्रेकआउट ही दे देगा, हो सकता है साइडवेज होता चल जाए या रिट्रेसमेंट देके मार्केट प्राइस एक्शन बना के ब्रेकआउट देगा, हो सकता है वो गिरता ही चला जाए। जैसे कि यहाँ के केस में आप देखेंगे मार्केट ने प्रीवियस डे क्लोजिंग के ऊपर सपोर्ट जरूर लिया, लेकिन इस एरिया से मार्केट रेजिस्टेंस की तरह आपको एक्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि पहले एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था ये हमारे, और यहाँ पे आप देखेंगे 49,500 का एक राउंड लेवल भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और फिर मार्केट ने जब इसका ब्रेकआउट दिया, यहाँ पे मार्केट ने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे लिया।
जो पहले रेजिस्टेंस था ब्रेकआउट मिला, अब सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है, फिर से इसका ब्रेकडाउन मिला, तो पॉसिबिलिटी क्या है, फिर से रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर सकता है। और देखो मार्केट ने यहीं पे ही रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया और आपको एक रिवर्सल साइड काफी बेहतरीन स्कैल्पिंग का मौका दिया। फिर जब मार्केट ने प्रीवियस डे क्लोजिंग का ब्रेकडाउन दिया तब भी आपको स्कैल्पिंग का एक मौका मिला। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं कि आपको स्कैल्पिंग का मौका मिला, मैं ऐसा क्यों नहीं कह रहा कि आपको नेगेटिव साइड पोजीशन जाने का मौका मिला, क्योंकि नेगेटिव साइड हमने प्लान किया था कि जब तक 49,000 का ब्रेकडाउन नहीं मिलता, इससे नीचे प्राइस सस्टेन नहीं करता, तब तक नेगेटिव साइड प्लान नहीं किया जा सकता। कितने लोगों ने स्कैल्पिंग की है आज, मुझे कमेंट करके जरूर बताना। कितने लोग पॉजिटिव साइड जानते समय ट्रैप हुए हैं वो भी मुझे कमेंट करके बताना। समझ में आ गई, यहां तक चीजें क्लियर हो गई। आइए अब हम डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और हम चलते हैं यहां पे वन आवर के टाइम फ्रेम पे। लेकिन क्या उससे पहले एक बार वन डे के टाइम फ्रेम पे आ जाए। इस लाइन को अब आगे एक्सटेंड कर लो, ट्रेंड लाइन को, जो कि हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लाइन थी, इसे आगे एक्सटेंड करने का समय आ गया है। क्योंकि अगर नेगेटिव फॉर्मेशन होता है, ये शूटिंग स्टार बनता है, तो हमारे लिए ये जो सपोर्ट लाइन है काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है, क्योंकि नीचे की तरफ हमारे लिए दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट आ जाएंगे। मैं लॉन्ग टर्म की बात कर रहा हूं, शॉर्ट टर्म की बात नहीं कर रहा। एक तो 48,000 का सपोर्ट जोन आ जाएगा, दूसरा ये वाला सपोर्ट जोन आ जाएगा। आइए फिलहाल हम कल का डिस्कशन करते हैं, बातों को आगे नहीं बढ़ाते हैं। और यहां पे सिंपल सा मैं आपके लिए फिबोनाची ड्रॉ कर लेता हूं। नीचे से मैं करता हूं ऊपर की तरफ ड्रॉ, राइट, ये मिल गई आपको, ठीक है। अब ये फिबोनाची हमने यहां पे ड्रॉ कर लिया। हम क्या देख रहे हैं कि मार्केट ने पहले सपोर्ट लिया था कहां पे, 0.236 पे, एक हाई बनाने के बाद फिर से मार्केट आया, फिर से सपोर्ट लिया और आज के दिन भी सपोर्ट लिया और आज मार्केट ने दे दिया है इसका ब्रेकडाउन। ये लगभग लगभग आप अभी भी यही कह सकते हैं कि एक सपोर्ट जोन पे ही मार्केट खड़ा हुआ है, यानी कि इसकी बहुत दिनों से मार्केट रेस्पेक्ट कर रहा है। और अगर इससे नीचे प्राइस सस्टेन करने लग गया, यानी कि 49,000 से नीचे प्राइस सस्टेन करने लग गया, तो इसका मतलब पॉसिबिलिटी बन जाएगी हमारे लिए कि मार्केट ने फिर से फिबोनाची का फॉर्मेशन, वो शूटिंग स्टार का फॉर्मेशन करना शुरू कर दिया है। तो आइए यहां से कुछ लाइनें ड्रॉ कर देते हैं। जब तक मैं लाइनें ड्रॉ करता हूं आप अपने विचार कमेंट के थ्रू मुझे बता सकते हैं और वीडियो को भी लाइक कर सकते हैं, ठीक है। आइए कुछ लाइनें ड्रॉ कर लेते हैं, जल्दी से कमेंट करना शुरू कर दीजिए। ओके, आइए तो हम ये देख रहे हैं 0.236 का लगभग लगभग ब्रेकडाउन सा हमें दिखाई दे रहा है, या फिर अभी भी अगर सपोर्ट जोन पे खड़ा है तो हमें उससे फर्क नहीं पड़ता। हमने इसे भी छोड़ो 0.236 को, प्रीवियस डे लो को भी छोड़ो, इस वाले सपोर्ट जोन को भी छोड़ो, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हो गई ना। हम सिर्फ एक ही चीज पे फोकस कर लेंगे 49,000 पे, ठीक है। ऊपर कुछ भी होता रहे, नेगेटिव साइड हम प्लान करेंगे 49,000 के बाद। लेकिन अगर मार्केट ने फ्लैट ओपन होके आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखा दिया, इस सिनेरियो में आप क्या करेंगे? इस सिनेरियो में हम ये देख रहे हैं, अगर आप ध्यान से नोटिस करेंगे यहाँ पे आपको एक काइंड ऑफ ट्रेंड लाइन दिखाई देगी। कितने लोगों को ये ट्रेंड लाइन दिखाई दे रही है? एक चीज और नोटिस करो, यहाँ पे आपको एक सपोर्ट जोन दिखाई देगा। क्या आपको ये इस तरह का ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन होते हुए दिखाई दे रहा है? कितने लोगों को ये मेरे ड्रॉ करने से पहले दिख गया था? ईमानदारी से कमेंट करना, बिल्कुल ईमानदारी बरतनी है, क्योंकि बेईमानी करोगे तो आप अपने साथ करोगे। ईमानदारी से बताना है कि ड्रॉ करने से पहले किसे दिख गया था। दूसरी चीज नोट करो, ये नैरो भी होता जा रहा है, जितना नैरो होता जाएगा हमारे लिए उतना अच्छा है। या तो ब्रेकआउट देगा या फिर ब्रेकडाउन देगा। ब्रेकआउट देगा तो पॉजिटिव साइड अपॉर्चुनिटीज बनाएगा, ब्रेकडाउन देगा तो नेगेटिव साइड अपॉर्चुनिटीज बनाएगा। अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देता है, अब निचले वाले पोर्शन को हटा दो। मैंने आपको ट्रेंड लाइन पे काम करना बताया हुआ है कि अगर ये एक रेजिस्टेंस लाइन है, ब्रेकआउट मिलता है तो पिछले रेजिस्टेंस से मार्केट को ऊपर जाने दो, उसी के बाद आप पॉजिटिव साइड आपको कुछ प्लान करना चाहिए, नहीं तो शांति से बैठे रहना। यानी कि इस वाले जोन से हम मार्केट को ऊपर जाने देंगे और हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटीज रहेगी वो 49,500 के अराउंड रहेगी। और अगर इसका भी ब्रेकआउट मिलता है तो जो 27 का डे हाई है ये आपके लिए अगले इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिखाई दे सकता है। इतनी चीजें क्लियर हो गई ना यहां तक। आइए डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। वहीं पे अगर मार्केट में आपको नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिलता है, अब हमने यहां पे देख लिया प्रीवियस डे क्लोजिंग भी पास में ही है, प्रीवियस डे लो भी पास में ही है, फिर आप देखेंगे ये वाले पैटर्न का सपोर्ट जोन भी पास में ही है, 49,000 का भी सपोर्ट जोन आपके लिए पास में है और ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया आपके पास में है। इतनी चीजें हमें लगभग लगभग बहुत ही आसपास नजर आ रही है। भाई काफी दिनों से मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ भी आपको दिखाई दे रहा है। भाई ट्रायंगल पैटर्न का ये वाला सपोर्ट जोन भी आपको यहीं पे है, 49,000 का इंपॉर्टेंट लेवल भी आपके लिए यहीं पे है, प्रीवियस डे लो भी आपका यहीं पे है, मार्केट ने क्लोज भी यहीं पे किया है, तो आपके लिए प्रीवियस डे क्लोजिंग भी यहीं पे है। तो इतनी सारी चीजें हमें पास में दिखाई दे रही है। तो ये चीजें बताने का मतलब क्या है, अगर नेगेटिव मोमेंटम मार्केट ने दिया तो इन सभी का मार्केट ब्रेकडाउन देगा, क्योंकि हम 49,000 के नीचे प्राइस सस्टेन करने का वेट करेंगे। और अगर इनका ब्रेकडाउन मिलता है, भाई कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ब्रेकडाउन मिलता है, तो उसकी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी।
क्या इसने पहले भी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया? बिल्कुल किया है। यहाँ पे आप देखेंगे पहले भी ये रेजिस्टेंस की तरह आपको एक्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है। ब्रेकआउट मिलने के बाद इसने पहले भी सपोर्ट की तरह एक्ट किया है। अगर हम पीछे जाएंगे और भी हमें रिजल्ट मिल जाएंगे, लेकिन हम इतने ही एरिया को समझ लेते हैं। तो इस वाले सिचुएशन पे हमारे लिए जो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज बन सकती है, क्योंकि प्रीवियस डे क्लोजिंग का भी ब्रेकडाउन मिलेगा, प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन मिलेगा, ट्रायंगल पैटर्न का भी ब्रेक ब्रेकडाउन मिलेगा, 49,000 का भी ब्रेकडाउन मिलेगा। उस सिचुएशन पे आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट 48,687 के अराउंड हो सकता है, यानी कि 0.382 के अराउंड। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है फिर 0.5 आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट रह सकता है, जो 48,367 है। यहां तक आपको चीजें समझ में आ गई कि नहीं? आइए अब हम अगले सिनेरियोज को पकड़ते हैं। अगर मार्केट ने आपको गैप अप ओपनिंग दी, गैप अप ओपनिंग का डिस्कशन करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग देता है तो हम इसी ट्रेंड लाइन पे फोकस करेंगे और जो पिछला रेजिस्टेंस एरिया है यानी कि इस जोन पे फोकस करेंगे। अगर इससे इसके बीच मार्केट कहीं भी गैप अप ओपन हो रहा है तो हम सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस करेंगे, कुछ भी एग्रेसिवली प्लान नहीं करेंगे पॉजिटिव साइड, क्योंकि रूल क्या कहता है, इसलिए मैंने आपको ट्रेंड लाइन का रूल बताया है कि जो पिछला रेजिस्टेंस है उसका ब्रेकआउट होने दो, तभी आप पॉजिटिव साइड कुछ प्लान करेंगे। यहां तक चीजें समझ में आएगी कि नहीं? उसके ब्रेकआउट के बाद आपके लिए अगला इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस 48, 49,500, इसका ब्रेकआउट मिल गया तो जो 27 का डे हाई है वो आपके लिए अगले इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में दिखाई देगा। लेकिन ऐसे भी पॉसिबिलिटीज हो जाती है कि मार्केट ने आपको गैप अप ओपनिंग दी लेकिन रिवर्सल दिखा दिया, रिवर्सल दिखाया तब भी आप सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग पे फोकस करेंगे जब तक मार्केट 49,000 से ऊपर है। 49,000 के नीचे जाने के बाद ही आप यहां पे नेगेटिव साइड पोजीशंस के बारे में सोचेंगे, कुछ एग्रेसिवली प्लान करेंगे। और ज्यादा बेहतर ये रहेगा या तो मार्केट यहीं पे कुछ साइडवेज मोमेंटम देके तब ब्रेकडाउन दे दे, या फिर अगर सीधे भी ब्रेकडाउन दे रहा है एक बार वापस जाके रिटेस्ट करके मोमेंटम दिखा दे, यानी कि आपके लिए एक प्राइस एक्शन बना दे। इससे हमें नेगेटिव साइड जाते समय कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा। क्लियर हो गई यहीं पे। वहीं पे अगर आप सोचो अगर मार्केट ने आपको गैप डाउन ओपनिंग दे दी, इस वाले सिनेरियो में आप क्या करेंगे? अगर गैप डाउन ओपनिंग दे रहा है तो मार्केट इन सभी जोन का ब्रेकडाउन दे देगा।
भाई प्रीवियस डे क्लोजिंग से भी नीचे रहेगा, प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन दे देगा और आपके लिए सेटअप भी बन जाएगा। प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाला सेटअप अगर नहीं जानते आप इस सेटअप के बारे में तो मैंने आप सभी के लिए 75% ऑफ किया हुआ है। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, जाइए और सीखिए। तो यहीं पे अगर मार्केट इन सभी का ब्रेकडाउन देगा, आपको एक नेगेटिव मोमेंटम बताएगा। जैसे कि मैंने दो पॉसिबिलिटीज बताई है, दोनों मिल गई तो ज्यादा बेहतर है, या तो टाइम स्पेंड करके ब्रेकडाउन दे दे या फिर ब्रेकडाउन देके एक बार रिटेस्ट करके मोमेंटम दे दे तो कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो उस सिचुएशन पे सपोर्ट की पॉसिबिलिटी 0.382 के अराउंड, इसके बाद 0.5 के अराउंड आपके लिए सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज हो सकती है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके मुझे बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। नए हो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।